क्या हाल है दोस्तों, मैं हूं डीके और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप इस तरह का हार्दिक बधाई वाला पोस्टर अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे बना सकते हैं, कैसे डिजाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर से आपको सर्च कर लेना है pixellab ऐप। pixellab को सर्च करने के बाद आप इंस्टॉल करके उसको ओपन कर लेंगे। जब आप pixellab को ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक न्यू टेक्स्ट मिलेगा, तो इस टेक्स्ट को डिलीट करेंगे ऊपर डिलीट वाले ऑप्शन से। इसके बाद आपको नीचे फोर्थ नंबर पे जाना है। यहाँ से आपको इमेज साइज पे जाना है और यहाँ से एडिट करके इसका इमेज साइज चेंज करना है। तो इस तरह से इमेज साइज रख के डन करेंगे और यहाँ से भी आप चेंज कर लेंगे। तो यहाँ से भी हम इमेज साइज चेंज कर लेते हैं। डन करके आप यहाँ से ओके करेंगे तो जो आपका इमेज साइज़ है अच्छे से फिट हो जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पर एक बैकग्राउंड लगाएंगे। तो आप कलर वाले ऑप्शन से कोई भी कलर रख सकते हैं। यहाँ से आपको बहुत सारे कलर मिलेंगे। अगर आप कोई बैकग्राउंड बनाकर सेव किए हैं या डाउनलोड किए हैं तो आपको फ्रॉम गैलरी से सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमने दोस्तों कुछ इस तरह का बैकग्राउंड बनाकर सेव किया है। इसमें हमने कुछ टेक्स्ट भी लिखा है। यह जो बैकग्राउंड है आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगा, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसे ओके कर लेंगे और इसको फिट करने के लिए नीचे थर्ड नंबर पे जाएंगे। यहाँ से नीचे जाके आपको रिलेटिव साइज़ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको हंड्रेड करके ओके कर लेंगे तो आपका जो बैकग्राउंड है अच्छे से फिट हो जाएगा। इसके बाद आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर कुछ इमेज लगाना है। तो उसके लिए आपको प्लस पे क्लिक करके जाना है फ्रॉम गैलरी में। फ्रॉम गैलरी से आपको इमेज को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो हमारा इमेज है इस तरह का है, सिलेक्ट करेंगे। आप जिस भी पार्टी का बना रहे हैं, यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं आपके, आप इमेज को सिलेक्ट करके यहाँ पर अच्छे से रख लेंगे। तो इस तरह से जो आपका इमेज है ऊपर अच्छे से फिट हो जाएगा। इसके बाद करना क्या है, आपको कुछ इमेज और लगाना है। तो यहाँ पर हमने एक लगाया था सेंटा का इमेज, तो आप सेंटा का इमेज रख सकते हैं यहाँ पर क्रॉप करके इस तरह से यहाँ से ओके करेंगे। और इस इमेज को छोटा बड़ा करके आपको रखना है यहाँ पर। इसे हम थोड़ा और छोटा करेंगे और छोटा करके आपको यहाँ पर अच्छे से रख लेना है। इस तरह से आपका हो जाएगा। इसके बाद आपको प्लस पे क्लिक करना है, एक न्यू टेक्स्ट लेना है। टेक्स्ट को आप यहाँ से एडिट कर लेंगे। टेक्स्ट को यहाँ से एडिट करने के बाद आपको इसमें लिखना क्या है, लिखेंगे हैप्पी न्यू ईयर 2022। तो हम टेक्स्ट को लिख लेते हैं। यहाँ पर इस तरह से लिखना है हैप्पी न्यू ईयर और यहाँ पर आपको लिखना है 2022। इस तरह से एक स्पेस देना है। डन करके आप यहाँ से ओके करेंगे और इस टेक्स्ट को रखेंगे आप यहाँ पर। यहाँ से कुछ इस तरह से टेक्स्ट को कर देंगे।
जाएंगे नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से नीचे नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा ए बी फॉन्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको फ़ॉन्ट को सिलेक्ट करके ओके कर लेना है। इसके बाद आपको बगल में मिलेगा बी स्टाइल का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे, बी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओके करना है। नीचे आपको एलिंगन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आपको बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, यहाँ से ओके करना है और जाना है ऊपर आपको कलर वाले ऑप्शन पे, यहाँ से कलर वाले ऑप्शन पे जाके आप इसका कलर दे देंगे, यहाँ से ओके करेंगे। नीचे जाएंगे, नीचे जाके आपको स्ट्रोक पे क्लिक करना है, यहाँ से इनेबल करना है, यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है ब्लैक कलर, यहाँ से फोर या फाइव पॉइंट रख के यहाँ से ओके करेंगे और इसका शेडो भी इनेबल करके आपको रखना है ब्लैक कलर, यहाँ से ऑफसिटी हंड्रेड रख लेंगे और जो ब्लर रेडियस पॉइंट है टेन या एट पॉइंट रख के आप यहाँ से ओके करेंगे। तो इस तरह का आपका ये भी टेस्ट हो जाएगा। आप यहाँ पर छोटा बड़ा करके ऊपर रख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं, इस पोस्टर पर आप अपना इमेज लगाना चाहते हैं तो आपको इसी तरह से आपको अपना फ़ोटो सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो हमारा फ़ोटो इमेज है हम सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से इस तरह से क्रॉप करके ओके करेंगे, छोटा बड़ा करके आपको यहाँ से थोड़ा और छोटा करेंगे और इस इमेज को हम यहाँ पर अच्छे से फिट कर लेंगे दोस्तों, देख पा रहे हो। तो इस तरह से आपका हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर एक इमेज और लगाएंगे, तो फ्रॉम गैलरी से जाके जो भी इमेज आप लगाना चाहते हैं, जितना इमेज आप लगाना चाहते हैं आप सेलेक्ट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जो एक इमेज लगाया था मैरी क्रिसमस का था, यहाँ पर इस तरह का, तो यहाँ पर आप रख सकते हैं इस तरह से दोस्तों, देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप अच्छे से इसको फिट कर लेंगे तो आपका हो जाएगा। फ़ोटो के नीचे हमने यहाँ पर नाम लिखा है, तो वहाँ पर आप अपना नाम लिख के सेव कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप हैप्पी न्यू ईयर के लिए, नए साल के लिए, क्रिसमस के लिए हार्दिक बधाई का पोस्टर बनाकर सेव कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हार्दिक बधाई दे सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।